दोस्तों नमस्कार, Patliputra University Part-1 Session 2023 से 27 का फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ चुका है। मेरिट लिस्ट आने के बाद आपको नामांकन किस तरीके से करना है या फिर आपको जो भी कॉलेज अलॉट हुआ वो कॉलेज से संतुष्ट नहीं है तो आपको क्या कुछ करना होगा, इसको लेकर के संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मेरिट लिस्ट को डाउनलोड करना चाहेंगे। मेरिट लिस्ट को डाउनलोड करने के लिए लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रखा हूँ, उस लिंक को आपको ओपन करने की आवश्यकता है। तो चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप करके हर एक पहलू पर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ओपन कीजिएगा, इस पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी से रिलेटेड यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेंगे। जैसे मैं यहाँ पे आया हूँ वैसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा स्टूडेंट लॉगिन, ठीक है। स्टूडेंट लॉगिन वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। तो चलिए स्टूडेंट लॉगिन वाला ऑप्शन पे हम क्लिक here button पे क्लिक करके लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसे ही यहाँ पे देख सकते हैं हमने लॉगिन कर रखा, लॉगिन हो चुका है और यहाँ पे पेज आ चुका है और यहाँ पे मुझे यूजर नेम में तेईस जी करके कुछ नंबर होगा, उस नंबर को यहाँ पे इंटर कर देना। उसके बाद आपको जो मोबाइल पे जो पासवर्ड गया था उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल दीजिएगा और इस कैप्चर को यहाँ पे आपको डाल देना। उसके बाद लॉगिन कर देना। यदि आपको ये कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको देख सकते हैं बगल में एक रिफ्रेश करने का एक ऑप्शन देखने को मिला, राउट राउटर टाइप का, ठीक है। इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही इस पर हम क्लिक कर देंगे, देखिए यहाँ पे साफ तौर पे यहाँ पे कैप्चर आ गया। अब यहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड को डाल देंगे, यानी तेईस जी करके जो भी नंबर है उस नंबर को डाल करके लॉगिन कर लेते हैं। दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं हम आईडी को यहाँ पे भर चुके हैं। अब लॉगिन बटन पे हम क्लिक करते हैं। जैसे हम लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे वैसे ही हमारा एक नया टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमारा टैब ओपन हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे व्यू मेरिट स्टेटस यहाँ पे मेंशन किया गया, यानी वरीयता सूची यहाँ पे मेंशन किया गया। मुझे क्या करना है, यहाँ पे ही क्लिक करना होगा। आपका नेम ऊपर में आ जाएगा। यदि आप डेस्कटॉप यानी कंप्यूटर में ओपन कीजिएगा तो इस तरीके का आपको शो होगा, ठीक है। तो उसके लिए कोई टेंशन नहीं है, मोबाइल में कीजिएगा तो थ्री लाइन पर क्लिक करके आप लोग सारे डिटेल्स को ले पाएंगे, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दिए गए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे व्यू बटन व्यू स्टेटस जो यहाँ पे मेंशन किया गया इसी पे मुझे क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं हम क्लिक कर चुके हैं और यहाँ पे हमारा ध्यान से देखिएगा बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहा है। हमने जो सेलेक्ट किया था यहाँ पे सेलेक्टेड, यहाँ पे not selected यहाँ पे मेंशन किया गया और मेरिट स्टेटस यहाँ पे ब्लैंक है। थोड़ा सा मैं इस पेज को ऊपर लेके आऊँगा ताकि आपको समझने में आसानी हो सके। आप देख सकते हो हमने बहुत सारे कॉलेज को भरा था, हमारा मेरिट लिस्ट यहाँ पे आ चुका है। आप देख सकते हो अठारहवां नंबर पे यहाँ पे आया है। हमने यहाँ पे जूलॉजी और यहाँ पे बोटनी दो सब्जेक्ट को हमने सेलेक्ट किया था और ऐसा यूनिवर्सिटी के द्वारा से कहा गया था कि मिनिमम दो सब्जेक्ट आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूजी पार्ट वन यहाँ पे आ चुका है और सिलेक्टेड here का यहाँ पे ऑप्शन ग्रीन में यहाँ पे मेंशन कर दिया गया और यहाँ पे ऑफर लेटर यहाँ पे मेंशन कर दिया गया। आपको क्या करना, ऑफर लेटर जो मेंशन किया गया उस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं हमने ऑफर लेटर को डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे क्या करूँगा, मैं थोड़ा सा इसे जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद आपको स्पष्ट रूप से मैं बताऊँगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका आईडी है जो मेंशन किया गया है, आप जब भी एडमिशन लीजिएगा वो चीज़ आपको ध्यान में रखना है। इस ऑफर लेटर को आपको कॉलेज में सबमिट करना और इसके दौरान आपको एक और डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करने की आवश्यकता। कौन सा डॉक्यूमेंट्स वो भी हम इसी वीडियो में बताएंगे, लास्ट तक बने रहिएगा। और एक चीज़ और आपको बताने का मैं प्रयास करूँगा, यदि आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है, जो कॉलेज आपको मिला है, उस कॉलेज से यदि आप संतुष्ट नहीं हैं तो आपको क्या करना होगा। तो थोड़ा सा मैं इसे, इसे मैं थोड़ा सा ऊपर लेके आता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक कोड मेंशन किया गया, इसी कोड से आपका एडमिशन हो पाता है, ठीक है। इसी कोड से आपका क्या होता है, एडमिशन हो पाता है। यहाँ पे नंबर एक दिया गया और यहाँ पे देख सकते हैं डेट भी अनाउंसमेंट कर दिया गया, एडमिशन ओपन डेट नौ जून, देख सकते हैं नौ जून यानी आज से आपका स्टार्ट हो जो हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं एडमिशन क्लोज होगा अठारह जून दो हज़ार तेईस तक। यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो अठारह जून तक एडमिशन ले लीजिएगा, एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गया। अब हम बात कर लेते हैं इसको, इसके साथ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो फॉर्म भरते समय आपने जो कॉलेज सेलेक्ट किया था वो चीज़ें भी आपको चाहिए, वहाँ पे कॉलेज वाले मांगेंगे, ठीक है। तो वो भी आपको दिखा देते हैं कि कहाँ से आपको डाउनलोड करना, और अभी आप लोग डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा, नहीं तो फिर बाद में पछताना पड़ सकता है, ठीक है। तो चलिए हम वो भी दिखा देते हैं। दोस्तों ये एक चीज़ और आपको दिखाना चाहेंगे, ऊपर में यहाँ भी एक जगह और मेंशन किया रहता है मेरिट स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ भी आप लोग दे करके क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्लिक कीजिएगा तो उसी पेज पे आ जाएगा, मतलब यही पेज रहेगा, ठीक है। हमें क्या करना है, होम बटन पे यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है होम बटन, ठीक है, इस होम बटन पे मुझे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको जो है आप लोग फॉर्म भरे, भरे थे उसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए होम बटन पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो चलिए होम बटन पे हमने क्लिक कर लिया और जैसे हमने क्लिक किया वैसे यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड एप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे नीचे में डाउनलोड एप्लीकेशन यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, यहाँ पे डाउनलोड एप्लीकेशन मेंशन किए गए हैं, ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए कर लेते हैं। क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का पेज आ जाएगा, यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना। थोड़ा सा आप इंतज़ार कीजिए और भी अपडेट आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो है आपने जो फॉर्म को भरे थे उस समय ये वाला आपको लेके चले जाना है। इसे थोड़ा सा नीचे करेंगे तो और भी डिटेल्स रहेगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन किया गया और आप लोगों ने जो भी कॉलेज सेलेक्ट किए थे यहाँ पे सारा का सारा कॉलेज यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में सिग्नेचर दिया गया, गार्जियन का सिग्नेचर यहाँ पे दिया गया, देख सकते हैं गार्जियन का सिग्नेचर और यहाँ पे स्टूडेंट का सिग्नेचर। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स आपको कौन-कौन से लगेंगे जो कि यहाँ पे मेंशन कर दिया गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स, इन तमाम डॉक्यूमेंट्स को आपको लेके जाने की आवश्यकता है, तभी आपका एडमिशन हो पाएगा। अब हम एक पेपर कटिंग दिखाते हैं, उस पेपर कटिंग के माध्यम से भी आपको हम अपडेट देना चाहेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में आज मेरिट लिस्ट जारी हो गया, जो कि यहाँ पे भी मेंशन किया गया, ठीक है। इसे हम टेलीग्राम पे अपलोड कर चुके हैं और दूसरा मेगा सूची उन्नीस तारीख को आएगा। अब बात रह गया कि जिन स्टूडेंटों को अपने कॉलेज से जो है पसंद नहीं है, कॉलेज पसंद नहीं आया या फिर सब्जेक्ट पसंद नहीं आया, ठीक है, तो वैसी स्थिति में आपको क्या कर देना, स्लाइड अप करने की प्रोसेस है। तो स्लाइड अप करने के लिए एडमिशन नहीं लीजिएगा तो ऑटोमेटिक जो है स्लाइड अप हो जाता है। पिछले वर्ष इसी तरीके से हुआ था, जो इसके पिछले के पिछले बार जो हुआ था, पहले पेमेंट करना था, एडमिशन लेना था, उसके बाद स्लाइड अप का प्रोसेस, जिसमें से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता था। लेकिन दो हज़ार बाईस में जो एडमिशन हुआ था उसमें से एडमिशन नहीं लीजिएगा तो ऑटोमेटिक जो है आपका कॉलेज, ऊपर वाला कॉलेज आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हम चलिए दिखा देते हैं आपको। तो दोस्तों स्लाइड अप कैसे होगा, मतलब हमें ये जो नीचे वाला जो कॉलेज है यहाँ पे अठारहवां नंबर पे देख सकते हो, अठारह नंबर पे मुझे मिला है। मुझे जो है इस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे तो मेरा नाम आ चुका है, तो मैं क्या करूँगा, हम एडमिशन ही नहीं लेंगे। एडमिशन नहीं लेंगे तो हमें क्या होगा, स्लाइड अप का मतलब होता है ऊपर का कॉलेज मुझे मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पे अठारहवां नंबर है, हो सकता है मुझे सोलह नंबर मिले, हो सकता है मुझे ग्यारह नंबर या दस नंबर मिले, ऐसा स्थिति होता है, ठीक है। साथ ही साथ जिन स्टूडेंटों को प्रथम कॉलेज अलॉट हो गया है, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे मेंशन यदि आप, यदि मेरा, यदि यहाँ पे कॉलेज अलॉट हो जाता, फर्स्ट कॉलेज ही अलॉट हो जाता, तो वैसे स्थिति में आपको स्लाइड अप नहीं होता। स्लाइड अप का मतलब नीचे से ऊपर जाना और यहाँ पे जाकर के रुक जाता है, ठीक है। तो आप लोगों को मैंने हर एक जानकारी इस वीडियो में आपके सामने रखना चाहा। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर कीजिएगा और टेलीग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसे आपको ज्वाइन कर लेना पल पल की अपडेट पाने के लिए। WhatsApp Group का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, वहां से जा कर के भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा अपडेट के लिए, ताकि आपका हर एक छः महीने में आपको एग्जाम होगा और भी बहुत सारे चीज़ें आपको जो है अपडेट प्राप्त होना चाहिए, जो कि वहाँ से आपको अवेलेबल हो पाएगा। तो दोस्त आज की डेट की अपडेट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।